मुझको अपनी बैंक की किताब दीजिए, देश के तबाही का हिसाब दीजिए। जो लोग गरीब थे वो फकीर हो गए, आप तो गरीब से अमीर हो गए। कैसी कैसी देखो योजनाएं खा गए, बैठकर ये अपनी आत्माएं खा गए। ये लाइनें मशहूर कवि मंजूर भोपाली की है। ये पंक्तियां इस समय बहुत कुछ बयां कर रही है। देश में एक मुद्दा अभी बहुत ज्यादा चर्चा में बना हुआ है, जो है इलेक्टोरल बॉन्ड। इस देश में आधे से ज्यादा लोगों को पता ही नहीं है इसकी पूरी कहानी क्या है, क्या सच्चाई इसके पीछे छुपी हुई है। देश के मोदी भक्त या यूं कहें अंधभक्त, वो इस मुद्दे को लेकर बात ही नहीं करना चाह रहे, ना खुलकर इस बात को बता पा रहे हैं। आज हम बताएंगे इलेक्टोरल बॉन्ड की पूरी कहानी। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। आप देख रहे हैं Janta Darbar News और मैं आपके साथ ज्योति राघव। हर जगह इलेक्टोरल बॉन्ड की चर्चा की जा रही है। दरअसल इलेक्टोरल बॉन्ड राजनीतिक पार्टियों को चंदा देने का एक वित्तीय जरिया है। यह एक वचन पत्र होता है। इसके जरिए भारत का कोई भी नागरिक या कंपनी भारतीय स्टेट बैंक की चुनिंदा शाखाओं से खरीद सकता है और अपनी पसंद के किसी भी राजनीतिक दल को गुमनाम तरीके से दान कर सकता है। आपको बता दें कि भारत सरकार ने इलेक्टोरल बॉन्ड योजना की घोषणा 2017 में की थी। इस योजना को सरकार ने 29 जनवरी 2018 को कानूनन लागू कर दिया था। इस योजना के तहत एसबीआई राजनीतिक दलों को धन देने के लिए बॉन्ड जारी कर सकता है। इसमें सबसे बड़ी बात यह होती है कि भुगतानकर्ता का नाम नहीं होता। इस योजना के तहत एसबीआई की शाखाओं से एक हजार रुपए से लेकर करोड़ों रुपए से किसी भी मूल्य के इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदे जा सकते हैं। चुनावी बॉन्ड्स की अवधि केवल 15 दिनों की होती है, जिसके दौरान इसका इस्तेमाल सिर्फ जनप्रतिनिधित्व अधिनियम के तहत पंजीकृत राजनीतिक दलों को दान देने के लिए किया जा सकता है। केवल उन्हीं राजनीतिक दलों को इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए चंदा दिया जा सकता है जिन्होंने लोकसभा या विधानसभा के लिए पिछले आम चुनाव में डाले गए वोटों को कम से कम एक प्रतिशत वोट हासिल किया हो। भारत सरकार ने इस योजना की शुरुआत इसलिए की थी ताकि इलेक्टोरल बॉन्ड देश में राजनीतिक फंडिंग की व्यवस्था को साफ कर सके। लेकिन पिछले कुछ सालों में ये सवाल बार-बार उठा कि इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए चंदा देने वाले की पहचान गुप्त रखी गई है, इसलिए इससे काले धन की आमद को बढ़ावा मिल रहा है। लेकिन अब इसका उल्टा हो रहा है। देश में काला धन कम हो रहा है या बढ़ रहा है, इसका कोई कुछ नहीं कह सकता। इसके साथ ही आपको ये बता दें कि यह मामला सुप्रीम कोर्ट में आठ साल से भी ज्यादा वक्त से लंबित चल रहा है और इस पर सभी की निगाहें टिकी हुई है। इस मामले पर सुनवाई शुरू होने से एक दिन पहले ही 30 अक्टूबर को भारत के अटॉर्नी जनरल आर वेंकटरमनी की इस योजना का समर्थन करते हुए सुप्रीम कोर्ट से कहा कि ये योजना राजनीतिक दलों को दिए जाने वाले चंदों में साफ धन के इस्तेमाल को बढ़ावा देती है।
चुनाव निगरानी संस्था एसोसिएशन ऑफ डेमोक्रेटिक रिफॉर्मर्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक साल 2017 और 16 और 2021-22 के बीच पाँच वर्षों में कुल सात राष्ट्रीय दलों और 24 क्षेत्रीय दलों को चुनावी बॉन्ड से कुल 9,188 करोड़ रुपए मिले। इस 9,188 करोड़ रुपए में से केवल अकेले बीजेपी का हिस्सेदारी लगभग पाँच हजार दो सौ बहत्तर करोड़ रुपए है, यानी कुल इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए दिए गए चंदे का करीब अट्ठावन फीसदी बीजेपी को मिला है। इसी अवधि में कांग्रेस को इलेक्टोरल बॉन्ड से करीब नौ सौ बावन करोड़ रुपए मिले, जबकि तृणमूल कांग्रेस को सात सौ सड़सठ करोड़ रुपए मिले। रिपोर्ट के मुताबिक साल 2017-18 और वर्ष 2021-22 के बीच राष्ट्रीय पार्टियों को इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए मिलने वाले चंदे में सात सौ तैंतालीस फीसदी की बढ़ोतरी हुई। वहीं दूसरी तरफ इस अवधि में राष्ट्रीय पार्टियों को मिलने वाला कॉरपोरेट चंदा केवल अड़तालीस फीसदी है। इसको देख सरकार का मानना है कि इलेक्टोरल बॉन्ड राजनीतिक पार्टियों को मिलने वाले चंदे में पारदर्शिता को बढ़ावा देता है। सरकार के मुताबिक ये योजना पारदर्शी है और इसके जरिए काले धन की अदला बदली नहीं होती। केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को कई मौकों पर बताया है कि धन प्राप्त करने का तरीका बिल्कुल पारदर्शी है और इसके जरिए किसी भी काले या बेहिसाब धन को हासिल करना संभव नहीं है। अब सुप्रीम कोर्ट ने सभी राजनीतिक दलों से कहा कि चुनावी बॉन्ड के मार्फत चंदा देने वालों की पूरी जानकारी, कितना चंदा मिला, हर बॉन्ड पर कितनी राशि प्राप्त हुई, उसकी पूरी जानकारी चुनाव आयोग को उपलब्ध करानी पड़ेगी। कोर्ट ने कहा कि 15 मई तक मिले चंदे की सारी जानकारियां एक सीलबंद लिफाफे में 30 मई तक चुनाव आयोग के पास जमा कराई जाएगी। सुप्रीम कोर्ट ने वित्त मंत्रालय को आदेश दिया कि वो अपने नोटिफिकेशन में संशोधन करे और इलेक्टोरल बॉन्ड की खरीद के लिए अप्रैल और मई में दिए गए पाँच अतिरिक्त दिन को हटाए। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार यानी कि कल एसबीआई से कहा कि वह इलेक्टोरल बॉन्ड से जुड़ी हर जानकारी 21 मार्च तक दे। सुप्रीम कोर्ट ने नए आदेशों में उन यूनिक बॉन्ड नंबर्स के खुलासे का भी आदेश दिया जिनके जरिए बॉन्ड खरीदने वाले और फंड पाने वाले राजनीतिक पार्टी का लिंक पता चलता है। इसके साथ ही आपको बता दें कि चुनावी या इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम 2017 के बजट में उस वक्त के वित्त मंत्री अरुण जेटली ने पेश की थी। 2 जनवरी 2018 को केंद्र सरकार ने इसे नोटिफाई किया। ये एक तरह का प्रॉमिसरी नोट होता है। इस बैंक नोट भी कहते हैं। इसे कोई भी भारतीय नागरिक या कंपनी खरीद सकती है। साल 2017 में अरुण जेटली ने इस पेश करते हुए दावा किया था कि इससे राजनीतिक पार्टियों को मिलने वाली फंडिंग और चुनाव व्यवस्था में पारदर्शिता आएगी, ब्लैक मनी पर अंकुश लगेगा।
इसके बाद इस योजना को 2017 में ही चुनौती दी गई थी, लेकिन सुनवाई 2019 में शुरू हुई। 12 अप्रैल 2019 को सुप्रीम कोर्ट ने सभी पॉलिटिकल पार्टियों को निर्देश दिया कि वे 30 मई 2019 तक एक लिफाफे में चुनावी बॉन्ड से जुड़ी सभी जानकारी चुनाव आयोग को दे। हालाँकि कोर्ट ने इस योजना पर रोक नहीं लगाई। बाद में दिसंबर 2019 में याचिकाकर्ताओं एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स ने इस योजना पर रोक लगाने के लिए एक आवेदन दिया। सुप्रीम कोर्ट के पाँच जजों की संविधान पीठ ने 15 फरवरी को इलेक्टोरल बॉन्ड की बिक्री पर रोक लगा दी थी। साथ ही एसबीआई को 12 अप्रैल 2019 से अब तक खरीदे गए इलेक्टोरल बॉन्ड की जानकारी 6 मार्च तक इलेक्शन कमीशन को देने का निर्देश दिया था। इसके बाद एसबीआई ने कोर्ट से कहा, बॉन्ड से जुड़ी जानकारी देने में हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसके लिए कुछ समय और चाहिए। इस पर सीजीआई डीवाई चंद्रचूड़ ने पूछा, पिछली सुनवाई यानी कि 15 फरवरी से अब तक 26 दिनों में आपने क्या किया? इसके बाद चुनाव आयोग ने गुरुवार 14 मार्च को इलेक्टोरल बॉन्ड का डेटा अपनी वेबसाइट पर जारी किया। इसके मुताबिक बीजेपी सबसे ज्यादा चंदा देने वाली पार्टी है। 12 अप्रैल 2019 से 11 जनवरी 2024 तक पार्टी को सबसे ज्यादा 6060 करोड़ रुपए मिले हैं। सुप्रीम कोर्ट ने आयोग को 15 मार्च तक डेटा सार्वजनिक करने का आदेश दिया था। इससे पहले भारतीय स्टेट बैंक ने 12 मार्च 2024 को सुप्रीम कोर्ट में डेटा सबमिट किया था। कोर्ट के निर्देश पर एसबीआई ने चुनाव आयोग को बॉन्ड से जुड़ी जानकारी दी। चुनाव आयोग की वेबसाइट पर इलेक्टोरल बॉन्ड की जानकारी अपलोड होने के बाद लगातार चौंकाने वाले खुलासे हो रहे हैं। 30 कंपनियाँ ऐसी हैं जिन्होंने छापेमारी के ठीक बाद राजनीतिक दलों को मोटा चुनावी चंदा दिया और कई और कंपनियों ने अपने नेट प्रॉफिट की तुलना में कई गुना ज्यादा चुनावी चंदा दिया। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्टोरल बॉन्ड की अधूरी जानकारी देने पर नाराजगी जताई। कोर्ट ने एसबीआई से कहा कि बॉन्ड की पूरी जानकारी देना आपकी ड्यूटी है। आपने यूनिक अल्फा न्यूमेरिक कोड का खुलासा क्यों नहीं किया? इस कोड से ही पता चलेगा कि किस कंपनी ने या फिर किस व्यक्ति ने या फिर किस राजनीतिक दल को कितना चंदा दिया गया है। बैंक को 18 मार्च तक जवाब मांगा है। चुनाव आयोग ने सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्री से 16 मार्च को मिला इलेक्टोरल बॉन्ड का नया डेटा रविवार को अपनी वेबसाइट पर अपलोड कर दिया है। नई डेटा में फाइनेंशियल ईयर 2017-18 के बॉन्ड्स की जानकारी शामिल है। आयोग ने 14 मार्च को सात पेज की दो लिस्ट अप्रैल 2019 के बाद खरीदे या कैश किए गए बॉन्ड की जानकारी वेबसाइट पर अपलोड की थी। एक लिस्ट में बॉन्ड खरीदने वालों की जानकारी, जबकि दूसरी में राजनीतिक दलों को मिले बॉन्ड की डिटेल थी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा 21 मार्च की शाम 5 बजे तक एसबीआई के चेयरमैन एक एफिडेविट भी दाखिल करें कि उन्होंने सारी जानकारी दे दी है। सीजीआई चंद्रचूड़ की बेंच ने कहा कि एसबीआई जानकारियों का खुलासा करते वक्त सिलेक्टिव नहीं हो सकता है। इसके लिए आप हमारे आदेश का इंतजार न करें। सीजीआई ने कहा, एसबीआई चाहती है हम ही उसे बताएं किसका खुलासा करना है, तब ये बताएंगे। ये रवैया सही नहीं है। कोर्ट में सोमवार यानी कि कल इलेक्टोरल बॉन्ड मामले पर सुनवाई हुई और अदालत की संविधान पीठ ने इलेक्टोरल बॉन्ड के यूनिक नंबर का खुलासा करने को लेकर सुनवाई करते हुए कहा एसबीआई को और उसको फटकार लगाई। चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा कि एसबीआई को हर जरूरी जानकारी देनी होगी। इस पर बैंक ने कहा कि उसे बदनाम किया जा रहा है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट में पिछली बार जब इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर सुनवाई की गई थी तो अदालत ने बॉन्ड में यूनिक नंबर का खुलासा नहीं करने को लेकर एसबीआई से सवाल किया था। अदालत ने कहा था कि एसबीआई को यूनिक नंबर का खुलासा करना चाहिए क्योंकि वह ऐसा करने के लिए बाध्य है। बॉन्ड में यूनिक नंबर के जरिए ये पता चल सकता है कि किस राजनीतिक दल को चंदा दिया गया और उसे देने वाला शख्स, कंपनी कौन थी। चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ ने कहा कि आप हर बात के लिए हमारे आदेश का इंतजार नहीं कर सकते हैं कि कोर्ट जो कहेगा वही हम करेंगे, आपको आदेश समझना चाहिए था। इस पर हरीश साल्वे ने कहा, एसबीआई के बारे में गलत छवि बनाई जा रही है। हम साफ करना चाहते हैं कि आदेशों में क्या लिखा था। हमने समझा कि बॉन्ड की तारीख, बॉन्ड खरीदने वालों का नाम, राशि और कैश करवाने वालों का ब्यौरा देने के लिए कहा गया है। सुनवाई के दौरान साल्वे ने कहा, चूंकि राजनीतिक पार्टियों को चुनाव आयोग को बताना था कि उन्हें किसने कितना चंदा दिया है और यह जानकारी सील लिफाफे में कोर्ट को भी दी गई थी, इसलिए यह जानकारी सामने आ ही जानी थी। उन्होंने कहा कि अगर बॉन्ड नंबर देना है तो हम दे ही देंगे, इसमें हमें कोई समस्या नहीं है। इसके बाद चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ ने कहा कि हम अब आदेश दे देते हैं कि एसबीआई बॉन्ड नंबर भी बताए और अपने पास किसी भी तरह की जानकारी न रखे, सब बताया जाए। इसके बाद साल्वे ने कहा, बिल्कुल, लेकिन मीडिया में और दूसरी जगहों पर हमें गलत बदनाम किया जा रहा है, हमें कोई जानकारी छुपाने में दिलचस्पी नहीं है, हम सब उपलब्ध करवा देंगे आपको। अब देखा जाए तो इससे तो साफ जाहिर हो रहा है कि चोर की दाढ़ी में तिनका। पहले लोकसभा चुनाव के बाद तक का समय चाहिए था और अब समय नहीं दिया गया तो आधी अधूरी जानकारी कोर्ट के सामने पेश कर रहे हैं। अब देखना यह है कि अगले सुनवाई के दौरान क्या एसबीआई पूरी जानकारी दे पाएगा। अगर पूरी जानकारी दे दी तो क्या होगा सुप्रीम कोर्ट का अगला कदम, और अगर एसबीआई ने फिर इसे हल्के में लिया तो क्या होगा एसबीआई के साथ। खैर, यह तो अब 21 मार्च को ही पता चलेगा। ऐसी ही खास जानकारी के लिए देखते रहिए Janta Darbar News. मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।